हाय गाइस, मैं अजय कंबोज और इस चैप्टर में हम जानेंगे कि Pharma Franchise क्या होती है, क्या Pharma Franchise Model होता है, क्या Benefits हो सकते हैं, Profitability Ratio कितनी रहती है, कितना मार्जिन रहता है प्रॉफिट का, वो सब यहाँ पे हम जानेंगे। जो जो से टॉपिक हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो है कि Franchise क्या होती है, what is franchise, franchise model दूसरी इंडस्ट्रीज में क्या रहता है, Pharma Franchise क्या होती है, Pharma Franchise Model pharma में क्या रहता है, Benefits क्या होते हैं, क्या एडवांटेज रहते हैं दोनों के लिए ही, कंपनी के लिए भी और फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूटर के लिए भी, और क्या Profitability Ratio रहती है उसके बारे में वो टॉपिक हम यहाँ कवर करेंगे। Franchise marketing meaning different industry में डिफरेंट होता है, तो Pharma Franchise Model को कंप्लीट समझने के लिए पहले हम बेसिक कॉन्सेप्ट समझेंगे कि Franchise दूसरे बिजनेस में किस तरह की होती है। पहले जानते हैं कि Franchise क्या होती है। Franchise एक तरह का बिजनेस होता है, किसी individual एक ग्रुप द्वारा ऑपरेट किया जाता है, जो जिसको हम Franchise कहते हैं, जो कि trademark ब्रांडिंग और जो बिजनेस मॉडल है वो फ्रेंचाइजर का यूज करती है। अगर दूसरे शब्दों में हम बात करें तो Franchise एक तरह का distribution मॉडल होता है जहाँ पे फ्रेंचाइजर एक कंपनी है और Franchise एक individual या ग्रुप है जो डिस्ट्रीब्यूटर है, एक तरह से डिस्ट्रीब्यूटर भी हम मान सकते हैं, रिटेल काउंटर भी मान सकते हैं, जो कि डिस्ट्रीब्यूटिंग कर रहा है या सेल कर रहा है फ्रेंचाइजर के प्रोडक्ट को या सर्विसेज की। फ्रेंचाइजर अपने सारे जो कमर्शियल राइट्स होते हैं वो Franchise को देता है, उसको अलाउ करता है कि वो उसके यूज कर सके, ब्रांड नेम यूज कर सके, प्रोडक्ट्स यूज कर सके, जो उसका बिजनेस मॉडल है और जिस तरह वो बिजनेस कंडक्ट कर सक कर रहा है तो वो सब यूज कर सके। अगर हम Franchise मॉडल्स के टाइप की बात करते हैं तो बेसिकली दो ही तरह के जो मॉडल्स होते हैं ज़्यादातर यूज किए जाते हैं Franchise में। एक होता है बिजनेस फॉर्मेट Franchise और दूसरा होता है product distribution franchise. अगर बिजनेस फॉर्मेट Franchise की बात करते हैं तो बिजनेस फॉर्मेट Franchise में क्या होता है कि जो फ्रेंचाइजर होता है वो Franchise को अलाउ करता है कि वो उसका ब्रांड नेम यूज कर सके, ट्रेड नेम यूज कर सके, एक्सक्लूसिव आउटलेट का जो पैटर्न होता है उसको यूज कर सके, जो उसका प्रोसेसेज है उसको यूज कर सके और जो उसकी प्रोडक्ट रेंज है उसको सेल कर सके, उसको यूज कर सके। जो, जो इस तरह का जो Franchise Model होता है वो जनरली एस्टेब्लिशमेंट में वर्क करता है, जैसे शॉप्स होती है, आउटलेट्स होते हैं या शोरूम वगैरह होते हैं, जैसे मैकडोनल्ड्स देता है, सबवे देता है, फ्रेंचाइजी स्टोर्स होते हैं, उस तरह के बिजनेस में बेसिकली this तरह इस तरह का Franchise फॉर्मेट यूज होता है। अगर हम फार्मास्यूटिकल में हेल्थ केयर या फार्मास्यूटिकल सेक्टर में बात करते हैं तो जो ऑनलाइन फार्मेसीज होती है, जो फ्रेंचाइजी चेन्स होती है, वो भी बेसिकली इसी Franchise Model पे काम करती है। और जो हॉस्पिटल्स होते हैं, मेजर ब्रांड्स हैं हॉस्पिटल्स के, तो वो भी बिजनेस फॉर्मेट Franchise पे ही काम करता है, इसी मॉडल पे काम करते हैं। दूसरी तरह का मॉडल होता है वो product distribution franchise होता है। जो product distribution franchise में क्या होता है कि जो फ्रेंचाइजर होता है वो Franchise को अलाउ करता है कि उसका ब्रांड नेम, ट्रेड नेम और अदर commercial activity है वो सब यूज कर सके। लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस होता है product distribution franchise model में। जो फ्रेंचाइजर होता है या तो वो मैन्युफैक्चरर्स होता है या वो मार्केट करता है प्रोडक्ट को, और जो Franchise होती है वो उसके प्रोडक्ट को सेल भी करती है, डिस्ट्रीब्यूट भी करती है, एक्सक्लूसिव बेसिस पे भी कर सकती है, सेमी एक्सक्लूसिव बेसिस पे भी कर सकती है।
जो बड़े बड़े नाम है वो जैसे कोका कोला इसी तरह करता है, जॉन डियर इस तरह का काम करता है, फोर्ड मोटर कंपनी इसी तरह काम करती है। अगर हम हेल्थ केयर और फार्मास्यूटिकल सेक्टर की बात करें तो ज़्यादातर जो फार्मा कंपनीज है वो इसी तरह के फ्रेंचाइजी मॉडल पे काम करती है। अगर हम Pharma Franchise Model की बात करते हैं तो वो भी हम कह सकते हैं कि एक तरह से modified product distribution franchise model ही है। अगर हम Pharma Franchise की बात करते हैं तो Pharma Franchise भी एक तरह से product distribution franchise model ही होता है, जहाँ पे जो pharmaceutical company है वो authorization प्रोवाइड कराती है किसी भी individual को या ग्रुप को, जो फार्मास्यूटिकल डिस्ट्रीब्यूटर भी हो सकता है, सेल्स प्रोफेशन भी हो सकता है, monopoly basis पे या दूसरी भी जो टर्म एंड condition है जो भी आपके बीच में डिसाइड होता है उसके बेसिस पे कि आप उसका trademark यूज कर सको, ब्रांड नेम यूज कर सको और जितनी भी commercial activity है उसके भी आप पे कर सको, जैसे marketing या डॉक्टर्स का प्रमोशन, distribution या आपको डिस्ट्रीब्यूटर payment collection करना है, वो सब आप एक पर्टिकुलर territory में pharmaceutical company के बिहाफ पे फ्रेंचाइजी कर सकती है। हमने Pharma Franchise के बारे में तो जान लिया या, लेकिन Pharma Franchise Model कैसे काम करता है उसके बारे में जानते हैं। जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री होती है उसमें जो मेजोरिटी ऑफ मेडिसिन होती है वो जनरेट प्रिस्क्रिप्शन के अगेंस्ट ही बिकती है रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर के, और उसके लिए आपको एक सेल्स टीम की ज़रूरत होती है। लेकिन जो बड़ी कंपनीज होती है उनके पास इतने रिसोर्सेज और इन्वेस्टमेंट होती है कि वो अपने लिए खुद एक बड़ी सेल्स टीम रख सके। लेकिन जो छोटी होती है या मीडियम साइज़ की जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज होती है उनके पास पास इतना रिसोर्सेज नहीं होता कि वो एक सेल्स टीम लॉन्च कर सके और पूरे ऑल ओवर इंडिया या कर सके या बाहर भी अपने प्रोडक्ट को सेल कर सके। अगर दूसरी बारे में बात करें कि अगर कोई फार्मास्यूटिकल sales professional या फार्मास्यूटिकल डिस्ट्रीब्यूटर अपना खुद का फार्मा कंपनी शुरू करना चाहता है तो वो एक टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होता है और उसको भी काफ़ी अमाउंट लगता है। अभी एक अपनी मैन्युफैक्चरिंग या marketing कंपनी शुरू करने के लिए काफ़ी अच्छा अमाउंट चाहिए, काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट चाहिए और बेसिकली ज़्यादातर लोगों के पास वो नहीं होता। तो हमारे पास एक pharmaceutical company है जिसके पास इतना फंड, इतने रिसोर्सेज नहीं है कि वो एक सेल्स टीम को हायर कर सके, और हमारे पास एक पर्सन है जिसके पास इतना पैसा नहीं है कि वो एटलीस्ट अपनी खुद की marketing कंपनी लॉन्च कर सके जिसमें बीस पच्चीस प्रोडक्ट हो। तो क्या होता है कि हमारे पास एक pharmaceutical company ज़्यादा आती है जिसके पास एक अच्छी रेंज है प्रोडक्ट की, और हमारे पास एक सेल्स प्रोफेशनल और डिस्ट्रीब्यूटर होता है जिसमें पोटेंशियल है सेल करने का, डिस्ट्रीब्यूट करने का, उसके अच्छे लिंक्स है मार्केट में। तो दोनों का कोलैबोरेशन एक एसोसिएशन बना रहा है जिसमें एक सप्लायर होता है जो pharmaceutical company होती है जिसको हम फ्रेंचाइजर कहते हैं, और एक सेलर होता है जिसको हम फ्रेंचाइजी कहते हैं, जो एक डिस्ट्रीब्यूटर भी हो सकता है या sales professional हो सकता है। तो इस तरह का कोलैबोरेशन एक pharmaceutical company different different location पे कर सकती है sales professional के साथ, डिस्ट्रीब्यूटर के साथ, और अपने प्रोडक्ट को बिना किसी सिंगल पर्सन के वो पूरे ऑल ओवर इंडिया लॉन्च कर सकती है। अगर थोड़ा सा एफर्ट करती है तो एक्सपोर्ट भी कर सकती है। और उसी तरह एक फ्रेंचाइजी जो sales professional हो सकता है, डिस्ट्रीब्यूटर हो सकता है, वो अपना जो बिजनेस है खुद का, खुद की जो marketing है वो बिल्कुल ही स्मॉल लेवल की इन्वेस्टमेंट से कर सकती है, दस हज़ार, बीस हज़ार, पाँच हज़ार जितना भी हो, क्योंकि मोस्टली कंपनीज का कोई ज़्यादा टारगेट वगैरह नहीं होता, तो बिल्कुल ही स्मॉल लेवल से वो भी शुरू कर सकते हैं। अगर Benefits और एडवांटेज की बात करते हैं तो Pharma Franchise बिजनेस दोनों ही फ्रेंचाइजर के लिए भी और फ्रेंचाइजी के लिए ही के दोनों के लिए ही बेनिफिशियल होता है। जो pharmaceutical company है वो अपना एक लार्जेस्ट एक्सपेंस बचा सकती है जो उसको सेल्स या marketing पे खर्च करना पड़ेगा, और जो फ्रेंचाइजी है वो एक बड़ी रेंज पे और एक बहुत सारे स्टॉक पे, क्योंकि अगर वो marketing कंपनी भी शुरू करती है तो पर प्रोडक्ट की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा उसको बनवानी पड़ेगी, तो जो उसके लिए एक स्मॉल territory में मेंटेन करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगी, तो वो उसको बचा सकती है। तो ये दोनों के लिए ही बेनिफिशियल होता है। अगर pharmaceutical company के लिए क्या-क्या Benefits रहेंगे उसके बारे में बात की जाए तो जो उनका सेल्स टीम पे एक्सपेंस है वो प्रिवेंट किया जा सकता है, क्योंकि उनको एक भी सेल्स टीम का पर्सन अपॉइंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। वो अपना प्रोडक्ट, दूसरे बेनिफिट की बात करते हैं तो वो अपना प्रोडक्ट पूरा ऑल ओवर इंडिया बेच सकती है केवल एक प्लेस पे सिचुएटेड होके। उसकी जो marketing कॉस्ट होती है वो बहुत कम हो जाती है और जो उसकी एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट होती है वो भी बहुत कम होती है, क्योंकि एक सिंगल पर्सन या दो पर्सन पूरे ऑल ओवर इंडिया के डिस्ट्रीब्यूटर्स को, फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूटर्स को हैंडल कर सकता है। और ये प्रॉफिटेबल बिजनेस है, इसमें एक अच्छा खासा मार्जिन आपको मिल जाता है। और pharmaceutical company को केवल अपनी मेडिसिन मैन्युफैक्चरिंग पे ध्यान देने की ज़रूरत होती है, स्टॉक मैनेजमेंट पे ध्यान देने की ज़रूरत होती है। उसका जो सेलिंग पार्ट है, जो उसका distribution पार्ट है, वो आराम से होता रहता है। अगर फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूटर्स के Benefits की बात करते हैं तो वो अपना बिल्कुल छोटी सी स्मॉल अमाउंट से बिजनेस शुरू कर सकते हैं, खुद के बॉस बन सकते हैं। काफ़ी इजी होता है स्टार्ट करने में, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं होता। उसको रेडी टू सेल प्रोडक्ट मिल जाते हैं, प्रमोशन मटेरियल के साथ मिल जाते हैं, उसको एक कंपनी की इमेज मिल जाती है और उसके जो प्रोडक्ट होते हैं वो काफ़ी मतलब काफ़ी रेंज लेके चल सकता है और उसको इन्वेंट्री की ज़्यादा प्रॉब्लम होने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि वो कंपनी से पाँच पीस दस पीस मंगा सकता है, तो उसको बड़े स्टॉक की ज़रूरत नहीं होती। और ज़्यादा इसमें रिस्क भी नहीं रहता, क्योंकि फाइनेंशियल रिस्क तो नहीं रहता, क्योंकि स्मॉल अमाउंट से, स्मॉल इन्वेस्टमेंट से हो सकता है। उसके अलावा और दूसरे रिस्क भी एसोसिएटेड नहीं होते कि उसको ज़्यादा प्रोडक्ट बाहर काफ़ी क्वांटिटी में बनवाना पड़ेगा या उसको नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स रखने पड़ेंगे एक अच्छी कंपनी दिखने के लिए। मार्जिन काफ़ी अच्छा रहता है, वो हम आने वाले चैप्टर्स में कवर करेंगे। और उसके पास कोई सेल्स का प्रोसेस प्रेशर नहीं रहता, क्योंकि ज़्यादातर कंपनीज का कोई टारगेट बेस नहीं रहता, इसलिए उसके पास सेल्स का प्रेशर नहीं रहता। लेकिन एटलीस्ट उसकी इतनी सेल तो उसको करनी पड़ती है कि वो अपने एक्सपेंसेस निकाल सके, अपनी सैलरी निकाल सके। उसको इन्फिल्ट्रेशन का कोई वो नहीं रहता, फियर नहीं रहता, क्योंकि उसका जो काम होता है वो monopoly basis पे होता है। तो आसपास के डिस्ट्रिक्ट्स में जो दूसरी कंपनीज की फ्रेंचाइजी होती है, उसी कंपनी की दूसरी फ्रेंचाइजी होती है, तो उनसे भी मटेरियल आने का उसको ज़्यादा खतरा नहीं रहता। और सबसे बड़ी बात यह है कि बहुत सारी फार्मा कंपनीज है जो फ्रेंचाइजी प्रोवाइड कराना चाहती है, तो उसके पास ऑप्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं नेगोशिएशन के, बार्गेनिंग के। अब बात करते हैं Profitability Ratio की। Pharma franchise business pharma pharma company और फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूटर दोनों के लिए ही प्रॉफिटेबल बिजनेस होता है। इस सेक्शन में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि जो फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूटर है और फ्रेंचाइजी कंपनी है, Pharma Franchise company है, दोनों कितना प्रॉफिट Franchise Model से कमाए। अब मान लेते हैं कि कोई एक चीज़ है, कोई एक प्रोडक्ट है जिसकी टोटल मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट दस रुपये है, वो पूरा उसका मैन्युफैक्चरिंग की पैकिंग बुकिंग रॉ मटेरियल सारा प्रोसेसिंग कॉस्ट मिला के दस रुपये का उस पर एक्सपेंसेस आता है और मैक्सिमम रिटेल प्राइस उस प्रोडक्ट का मार्केट में पचास या पैंसठ रुपये के आसपास चलता है। फार्मास्यूटिकल मार्केट में एमआरपी कई फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। इस बात पे भी डिपेंड करता है कि जो आप प्रोडक्ट बना रहे हैं वो drug price control order DPCO के अंदर आता है या नहीं आता है। अगर कोई मेडिसिन डीपीसीओ के अंदर आती है तो उसके जो रेट है वो एनपीपीए द्वारा फिक्स किए जाते हैं। जो उसका सेलिंग प्राइस है उससे ज़्यादा आप उसके हिसाब से एमआरपी कैलकुलेट करके उससे ज़्यादा नहीं रख सकते किसी प्रोडक्ट का। लेकिन जो मेडिसिन डीपीसीओ के अंदर कवर नहीं होती उनमें एमआरपी की कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती। उनका एमआरपी हम मार्केट में कंपटीशन के हिसाब से या अपनी नीड के हिसाब से रख सकते हैं। अगर प्रोडक्ट की बात करते हैं तो उसकी अगर मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है और हम फ्रेंचाइजी मॉडल के थ्रू डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं मार्केट में, तो पहले कंपनी उस पर अपने जो उसका मार्जिन का रेशो है वो उसमें ऐड करेगी। Profit Margin कितना रखती है, ट्वेंटी परसेंट हो सकता है, थर्टी परसेंट हो सकता है, फोर्टी परसेंट, क्योंकि कंपनी के भी अपने एक्सपेंसेस होती है, तो वो कंपनी की पॉलिसी पे डिपेंड करता है कि वो कितना मार्जिन लेके वहाँ पे चल रही है। अगर सपोज करते हैं कि एक कंपनी उसमें थर्टी परसेंट अपना जो ग्रोस मार्जिन है वो ऐड कर रही है, क्योंकि उसको प्रमोशनल इनपुट भी देना है और दूसरी एसेसरीज भी देनी है साथ में, प्रमोशनल मटेरियल और दूसरी चीज़ें देनी है, तो अब हमारे पास जो प्राइस आ जाता है वो थर्टीन रुपीज़ आ जाता है। तो ये वो प्राइस है जिस पे एक pharmaceutical company अपनी फ्रेंचाइजी को प्रोडक्ट प्रोवाइड करा लेगी। इसमें जीएसटी और फ्रेट एक्स्ट्रा होगा। कभी-कभी क्या होता है कि जो रेट होते हैं वो इंक्लूडिंग, तो उसके लिए कंपनी क्या करती है कि जो जीएसटी वैल्यू है उसको भी रेट में जोड़ देती है कि अगर हम थर्टीन रुपीज़ में ट्वेल्व परसेंट जीएसटी जोड़ते हैं तो चौदह रुपये छप्पन पैसे हो जाता है। मान लेते हैं कि पर पीस जो रेट हमारा आना है वो एक रुपये के आसपास की हमें कॉस्टिंग पर पीस पड़ जानी है, तो उसको ऐड करके पंद्रह रुपये छप्पन पैसे आ जाता है, तो पंद्रह पचास के अप्रोक्सीमेटली उसको pharmaceutical company अपने फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूटर को दे देगी। तो अब जो हमारी रेंज है मार्केट में वो पचास से पैंसठ के हिसाब से, तो सपोज करो कि जो हम हमने एमआरपी फिक्स किया वो बासठ रुपये कर लिया है उसका, तो जो हमारे पास एमआरपी आ गया है वो बासठ रुपये आ गया है और जो फ्रेंचाइजी रेट हमारे पास आ गया है वो पंद्रह रुपये पचास पैसे आ गया है। अब हम दूसरे एक्सपेंसेस और मार्जिन को हम डिडक्ट करके जो भी हमें मार्केट में देने हैं, एक फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूटर को ट्वेंटी परसेंट मार्जिन वो रिटेलर को देता है विद स्कीम अगर कोई एप्लीकेबल होती है तो। तो हमें इसके लिए प्राइस टू रिटेलर पे हमें रिटेलर को इनवाइस करना पड़ता है और 20% मार्जिन हमें उन्हें रिटेलर को दे दिया। उसके अलावा डिस्ट्रीब्यूटर अगर आप अपॉइंट करते हैं as a franchise distributor, most cases में क्या होता है कि जो फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूटर होता है वो ही डिस्ट्रीब्यूटर का एक्ट करता है, वो किसी और को अपॉइंट नहीं करता। लेकिन अगर सम केसेज में कोई sales professionals है, उसके पास होलसेल ड्रग लाइसेंस या जीएसटी नंबर नहीं है, तो वो एक डिस्ट्रीब्यूटर को अपॉइंट कर लेता है। तो 10% मार्जिन हम उसको लगा के चल रहे हैं कि आपको उसको देना पड़ेगा। और उसके अलावा हम सपोज करते हैं कि 10% ऑफर आप रिटेलर को दे रहे हो, तो जो 10% से जो आपकी एक्चुअल कॉस्ट होगी, क्योंकि जो ऑफर आप कैलकुलेट करोगे वो आप जो आपको नेट रेट है उस पर कैलकुलेट करोगे, तो जो आपको कॉस्ट करेगा 10% ऑफर वो करेगा एक रुपये पचपन पैसे। ये तो बात की हमने परसेंटेज वाइज। अब हम इसको वैल्यू वाइज निकालेंगे कि हमें रिटेलर को कितना देना है, स्टॉकिस्ट को कितना मार्जिन देना है। हमारे पास एमआरपी है sixty two rupees, GST value है, जो जीएसटी है वो बारह परसेंट है, रिटेलर मार्जिन ट्वेंटी परसेंट और स्टॉकिस्ट मार्जिन टेन परसेंट है। पहले हमें रिटेलर मार्जिन को एमआरपी से डिडक्ट करने की ज़रूरत है, उसके बाद हमारे पास नेट वैल्यू आ जाती है और जिसको हम पीटीआर इंक्लूडिंग जीएसटी कह सकते हैं। तो जिसमें फार्मूला हमने यहाँ पे दिया है जो यूज होगा MRP into one minus retailer margin, तो हमारे पास आ जाता है ये फोर्टी नाइन रुपीज़ सिक्सटी पैसा। अब हम जो प्राइस टू रिटेलर है वो कैलकुलेट करेंगे। प्राइस टू रिटेलर को कैलकुलेट करने के लिए हमें जो जीएसटी वैल्यू को हम जो नेट वैल्यू आई थी उससे हमने जीएसटी वैल्यू को डिवाइड कर देने के बाद हमारे पास प्राइस टू रिटेलर आ जाएगा। तो इसके लिए पहले हमें जीएसटी फैक्टर वैल्यू निकालने की ज़रूरत है। जो फॉर्मूला हमने यहाँ दिया है वो इस प्रकार होगा, GST factor value is equal to hundred plus GST divided by hundred. तो जो हंड्रेड प्लस ट्वेल्व परसेंट हमारे पास जीएसटी है डिवाइडेड बाई हंड्रेड हमने किया, तो जो हमारे पास जीएसटी फैक्टर वैल्यू है वो एक रुपये बारह पैसे आ गई। अब हम पीटीआर कैलकुलेट करने के लिए जो हमारे पास नेट वैल्यू आई थी फोर्टी नाइन रुपीज़ सिक्सटी पैसा डिवाइडेड बाई वन रुपीज़ ट्वेल्व पैसा, अगर हम इसको डिवाइड कर देते हैं तो हमारे पास जो आएगा वो forty four rupees twenty nine पैसा आएगा, जो price to retailer. Price to stockist calculate करने के लिए जो स्टॉकिस्ट मार्जिन है उसको हम रिटेलर प्राइस से अगर स्टॉकिस्ट मार्जिन को हम माइनस कर देते हैं तो हमारे पास जो प्राइस टू स्टॉकिस्ट है वो आ जाता है। तो फॉर्मूला सेम लगेगा यहाँ पे P T R into one minus stockist margin, तो forty four point two nine into one minus ten percent के हिसाब से हमारे पास हो जाता है thirty nine rupees eighty six पैसा। तो अगर फ्रेंचाइजी जो डिस्ट्रीब्यूटर है, फ्रेंचाइजी है जो, वो डिस्ट्रीब्यूटर अपॉइंट नहीं करती तो उसको मार्जिन निकालने के लिए जो उसका प्राइस टू रिटेलर है, जो उसने स्कीम दी है, ऑफर दिया है मार्केट में, और जो उसको नेट रेट, यहाँ पे जो हम नेट रेट ले रहे हैं वो हम इंक्लूडिंग जीएसटी प्लस फ्रेट ले रहे हैं। आप उसको फ्रेट तो कॉस्टिंग में ऐड हो जाता है, जीएसटी लेकिन कंपनसेट हो जाता है, आप उसको नेट अलग भी रख सकते हैं, लेकिन हम फिर भी यहाँ पे इंक्लूड कर रहे हैं। तो उसके हिसाब से जो हमारे पास ग्रॉस मार्जिन आ जाता है वो twenty seven rupees twenty four पैसा आ जाता है। उसी तरह अगर फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूटर को अपॉइंट करके चलती है तो जो दस परसेंट मार्जिन स्टॉकिस्ट का है, डिस्ट्रीब्यूटर का है, वो भी डिडक्ट हो जाएगा। तो उसके हिसाब से फिर हम अगर उसको माइनस करते हैं तो हमारे पास जो ग्रॉस मार्जिन आता है वो twenty two rupees eighty two पैसा आता है। हम मान के चलते हैं कि जो फ्रेंचाइजी है वो खुद ही काम कर रही है और खुद ही डिस्ट्रीब्यूटर और स्टॉकिस्ट की के तरह काम कर रही है, कोई डिस्ट्रीब्यूटर अपॉइंट करके काम नहीं चल रही है। तो उसका जो ग्रॉस मार्जिन है वो twenty seven rupees twenty four पैसा हमने उधर लगाया है। अगर हम प्रैक्टिकली बात करें तो एक पर्सन का thirty to forty percent P T R value के आसपास प्रमोशन पे और दूसरी डॉक्टर्स एक्टिविटी पे एक्सपेंस लग जाता है, ज़्यादा भी लग जाता है। तो हम यहाँ पे थर्टी टू फोर्टी परसेंट मान के चल रहे हैं, आप इसको अपने हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अगर हम फोर्टी पी टी आर से का फोर्टी परसेंट निकालते हैं तो हमारे पास सत्रह रुपये बहत्तर पैसे उसका आ जाता है। तो जो हमारे पास ग्रोस मार्जिन है वो नौ रुपये बावन पैसे के आसपास आता है। तो जो ये हमारे पास ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन आता है वो अगर हम अपनी परचेज वैल्यू जितना हमने उसको परचेज किया था नेट रेट पे या इंक्लूडिंग टैक्स और जीएसटी और फ्रेट के आसपास, उसके हिसाब से 61 परसेंट के आसपास आ रहा है। अगर हम इसको राउंड ऑफ में भी लेके चलते हैं तो 60 परसेंट के आसपास आ रहा है। वैसे ये फिक्स नहीं होता, कई फैक्टर पे डिपेंड करता है। अगर कुछ प्रोडक्ट डीपीसीओ के अंदर है या कंप्यूटर के एमआरपी के हिसाब से आपने रखा है तो कम ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि अगर हमने जो एम आर पी सिक्सटी टू लेके चले थे, अगर वही एम आर पी फिफ्टी फाइव आ जाता है, फिफ्टी एट आ जाता है या सिक्सटी फाइव चला जाता है, जितना भी घट बढ़ होगा तो उस हिसाब से प्रॉफिट और मार्जिन अप डाउन होता रहेगा। हमने जो ये कैलकुलेशन की है वो एक सिंगल पीस के हिसाब से की है, लेकिन सिंगल पीस के हिसाब से जनरली कैलकुलेशन नहीं होती, क्योंकि हम पूरा मटेरियल मंगाते हैं दस हज़ार का, पाँच हज़ार का, कहीं कहीं प्रोडक्ट मंगाते हैं। क्योंकि अगर आप सिंगल सिंगल प्रोडक्ट की कैलकुलेशन उसमें प्रॉफिट मार्जिन निकालने चलेंगे तो काफ़ी लंबी क्वान्टिटी वाइज ही बात करते हैं। तो हम बात करते हैं कि अगर आपने पचास हज़ार रुपये का परचेज किया है किसी pharmaceutical company से, तो ग्रोस मार्जिन के हिसाब से अगर हम उसको कैलकुलेट करते हैं तो ये थर्टी थाउजेंड के आसपास आप मंथली फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ की सेल में जो आपका ग्रोस प्रॉफिट मार्जिन, क्योंकि अभी हमने कुछ चीज़ें और इसमें से डिडक्ट करनी है, जो ग्रोस प्रॉफिट मार्जिन आएगा वो थर्टी थाउजेंड के आसपास आएगा। अब जो हमारे पास ये थर्टी थाउजेंड आया हुआ है, इसमें से हम मान के चल रहे हैं कि जो फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूटर है वो खुद ही काम कर रहा है, वो एक फार्मा सेल्स में है और खुद ही डॉक्टर्स के पास जाता है, उसने कोई एमआर मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव रखा है या नहीं रखा है। क्योंकि हम तो स्टार्टिंग में यही आपको थोड़ा रिकमेंड करेंगे कि आप खुद ही काम करें तो ज़्यादा बेटर है, जब तक कि आप एक लेवल अचीव ना कर लो और इतने इतनी आपकी इनकम नहीं हो जाए कि आप दूसरे एम आर्स की या दूसरी सेल्स टीम के एक्सपेंसेस निकाल पाओ या नहीं निकाल पाओ। तो इसमें से जो थर्टी थाउजेंड है, इसमें से आपकी खुद की सैलरी, जो आपके ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस है, डेली एक्सपेंसेस है, तो काफ़ी चीज़ें इसमें से डिडक्ट हो जाएंगी। जो आपका पेट्रोल वगैरह लगता है या जो भी डेली बेसिस पे आपके एक्सपेंसेस लगते रहते हैं वो सब आप इसमें निकाल सकते हो। तो ये एक जनरल सा हमने कैलकुलेट किया कि किस तरह प्रॉफिट ऑफ मार्जिन हम फ्रेंचाइजी marketing में निकाल सकते हैं। थोड़ा सा अप डाउन हो जाता है, देखो फॉर्मूले सेम रहते हैं, लेकिन जो आपके स्टैट्स आपके पास होंगे कि ये आपका रेट है, ये आपका एमआरपी है, इतना आपने रिटेलर को देना है, इतनी स्कीम देनी है। हो सकता है हमने दस परसेंट कैलकुलेट किया, आप बीस परसेंट, आप फोर्टी परसेंट के आसपास एक्सपेंसेस लगा के चले, आपके फिफ्टी परसेंट हो या कम हो, दस परसेंट हो, तो आप इन सब चीज़ों को अपने हिसाब से, अपने स्टैट्स के हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहे। उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी। Thanks for watching.